Hello friends, welcome to Xmart Study. साथियों, बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए आप सभी ने फॉर्म अप्लाई किया होगा और देखिए बिहार पुलिस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करेंगे आज इस वीडियो में सामान्य विज्ञान के। आज इस वीडियो में जनरल साइंस क्वेश्चंस करेंगे बिहार पुलिस के लिए। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे, सारा ही क्वेश्चन मैंने सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिया है। और साथियों प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस है उसी के आधार पर प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं बिहार पुलिस में, उसी के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस करवाएंगे। काफ़ी क्वेश्चंस मैंने प्रीवियस ईयर्स का लिया है और उससे अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन आपके इस बार पूछे जा सकते हैं उन क्वेश्चनों को भी ऐड किया है। तो आज इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे। आपको बता दें सामान्य विज्ञान का यानी जनरल साइंस का ये पहला ही आपका सेट है बिहार पुलिस के लिए। डेली आपको सेट्स मिलेंगे साथियों, अलग अलग टॉपिक के अलग अलग सब्जेक्ट्स के सारे वीडियोस को देखना है और आपको एक वर्दी अपने नाम करना है इस बार, चाहे जो हो जाए। चलिए तो शुरू करेंगे, डायरेक्टली देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो वीडियो को सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि साथियों आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, नए साथी जितने भी हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। चलिए तो देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन हैं आज के हमारे इस क्लास में। तो आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया था? तो साथियों देखिए गोबर गैस संयंत्र की आविष्कार की अगर बात करें तो इसका आविष्कार किया था देखिए सीबी देसाई जी ने, यानी राइट आंसर हो जाएगा साथियों option number A CB Desai. याद आपको रखना है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एक चीज आपको बता दें, वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे, उस क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से किसका लवण पटाखों में रंग बिखरते हैं या रंग उत्पन्न करते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भी भी आई क्वेश्चन है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी, स्ट्रांसियम एवं बेरियम। अब देखिए आतिशबाजी जो होता है ना, यानी जो जब हम पटाखा फोड़ते हैं तो देखिए पटाखा जब हम फोड़ते हैं और उससे जो लाल रंग उत्पन्न होता है वो स्ट्रांसियम के कारण होता है, लाल रंग। और जब पटाखा हम फोड़ते हैं और जब हरा रंग निकलता है ना, हरा रंग, वो होता है बेरियम के कारण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में या मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यकृत में। यकृत यानी जिसको आप लीवर बोलते हैं, जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश की किरण देखिए किस प्रकार से गमन करती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, देखिएगा फिजिक्स का। तो प्रकाश की जो किरण है वो किस प्रकार गमन करती है? तो साथियों सीधी रेखा में, सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको याद रखना है, लेकिन छोटे छोटे क्वेश्चन से एग्जाम में फंसा देते हैं। याद रखना, प्रकाश की किरण वो सीधी रेखा में गमन करती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सामान्य आंख के लिए उसकी समंजन क्षमता कितना कितना होता है? तो देखिए, सामान्य आंख के लिए जो आंख की समंजन क्षमता होनी चाहिए वो होनी चाहिए साथियों चार डायोप्टर। याद रखना, चार डायोप्टर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, लेंस की जो क्षमता होती है ना, लेंस की क्षमता का मात्रक होता है साथियों डायोप्टर, जिसको डी से हम लोग संकेत करते हैं। तो फोर डी यानी चार डायोप्टर आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और याद रखना, जो पुतली होता है हमारे आंख में उसको कौन नियंत्रित करता है? तो परितारिका। परितारिका जिसको इंग्लिश में आयरिस बोलते हैं। देखो, अंग्रेजी में परितारिका को आयरिस बोला जाता है, ठीक है। अब देखिए, जो हमारे आंखों का देखते हो ना, किसी किसी का आंख नीला होता है, किसी का गहरा भूरा होता है, किसी का नीला होता है, ये किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो यही आयरिस की उपस्थिति के कारण, आयरिस के कारण ही होता है और ये जिसको हम हिंदी में परितारिका बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, तारे की टिमटिमाने की व्याख्या किस सिद्धांत पर आधारित है? तो देखिए, तारे की टिमटिमाने की जो व्याख्या है आ, वो साथियों किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो याद रखिएगा, अपवर्तन के सिद्धांत पर। Option number B right answer होगा, प्रकाश का अपवर्तन के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। तो देखिए, किस दृष्टि दोष में आ, किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है? तो निकट दृष्टि दोष में, जिसको हम बोलते हैं साथियों मायोपिया। क्या बोलते हैं? मायोपिया जिसको बोलते हैं, ठीक है। और देखिए, दूरदृष्टि दूरदृष्टि दोष में क्या होता है? तो वस्तु का प्रतिबिंब जो है वो रेटिना के पीछे बनता है, ठीक है। और दूरदृष्टि दोष को हम क्या बोलते हैं? तो हाइपरमेट्रोपिया। एक चीज और याद रखिए कि दूरदृष्टि दोष को किस प्रकार से ठीक किया जा सकता है? तो उत्तल लेंस से। और निकट दृष्टि दोष को किस लेंस से ठीक किया जा सकता है? तो अवतल लेंस से, ठीक है। आगे देखिएगा, नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से क्या उत्पन्न होता है? तो देखिए, जब हमारे नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाती है तो कौन सी बीमारी होती है आंखों में? तो जरा दृष्टि दोष। याद रखिएगा, option number D right answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष का बनना इस परिघटना पर आधारित है। किस परिघटना पर, यह आपको बताना है। तो देखिएगा, इंद्रधनुष का बनना इनमें से किस परिघटना पर? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, यानी total internal reflection of light, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखिएगा, किसी कोलाइडी, देखिए किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को क्या कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको नोट जरूर कर लेना है इस क्वेश्चन को। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों टिंडल प्रभाव, ठीक है। किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के परिकर्णन को क्या कहते हैं? तो टिंडल प्रभाव कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या है? सिंपल सा क्वेश्चन है यार, प्रतिरोध बराबर क्या होता है? वी बटे आई।
ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिएगा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिएगा इनमें से कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों सौर ऊर्जा। Option number D correct answer होगा, सोलर एनर्जी। देखिए आपको क्लास बिल्कुल फास्ट करवा रहे हैं ताकि आप कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस पढ़ सकें, आपका समय बचे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है साथियों, देखिएगा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस निम्नलिखित में से किसकी जन्मतिथि पर मनाया जाता है? क्या क्वेश्चन है। देखिए तो भारत में विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो भाई 28 फरवरी को मनाया जाता है। और किसके जन्म दिवस पर? तो याद रखिएगा सीवी रमन जी। सीवी रमन भारत के पहले भौतिक शास्त्री हैं जिनको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था फिजिक्स के क्षेत्र में। कब? तो 1930 में, याद रखना। और 28 फरवरी को ही इनका जन्म दिवस मनाया जाता है और इसी उपलक्ष्य में भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं। तो option number B correct answer होगा, सीवी रमन। चलिए अगला क्वेश्चन है, हड्डियों का अध्ययन निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत किया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, हड्डी यानी ऑस्टियोलॉजी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हड्डियों का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी माध्यम में उत्पन्न पराश्रव्य तरंगों को संसूचित यानी डिटेक्ट किया जा सकता है किसके द्वारा? तो देखिएगा किसी माध्यम में उत्पन्न पराश्रव्य तरंगों को संसूचित यानी डिटेक्ट किया जा सकता है किसके द्वारा? तो साथियों कुंड नलिका के द्वारा। याद रखना कुंड नलिका के द्वारा किसी माध्यम में उत्पन्न पराश्रव्य तरंग जो होते हैं, पराश्रव्य तरंगों को डिटेक्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विस्पंद। देखिए विस्पंद यानी बिट्स, ये परिणाम है किसका? तो बिट्स जो होता है साथियों ये किसका परिणाम होता है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा लगभग समान आवृत्तियों की दो तरंगों के आवृत्तियों का, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इस क्वेश्चन को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उष्मा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित या परिवर्तन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो उष्मा जो होता है ना साथियों, हीट, ठीक है, तो उष्मा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा सभी साथी थर्मोकपल का, ठीक है, थर्मोकपल ताप युग्मक है, याद रखिए थर्मोकपल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, थर्मोकपल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लार यानी सलाइवा का लाभ नहीं है? ठीक है, तो देखिएगा यह निगलने में मदद करता है, ये तो लार का लाभ है बिल्कुल, ठीक है। यह मुख तथा दांतों को साफ रखती है, ये भी बिल्कुल लार का फायदा है। यह ओठों तथा जिह्वा की गति को अनकल बनाकर बोलने में मदद करती है, बिल्कुल ये भी कथन जो है वो आपका सही है। लेकिन ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है यह शरीर में आरबीसी की वृद्धि करता है, जो कि गलत है। तो यह क्वेश्चन में आपसे यही पूछा है कि कौन सा लार का लाभ नहीं है, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, किस समूह के सदस्य को आमतौर पर स्पंज कहा जाता है? तो याद रखिएगा पोरीफेरा समूह के जो सदस्य होते हैं उनको आमतौर पर स्पंज कहा जाता है। तो option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी द्रव के ताप में वृद्धि करने पर इसका क्या होता है? तो देखिए, जब किसी द्रव के ताप में वृद्धि करते हैं तो उसका आयतन में वृद्धि होता है और घनत्व में कमी होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक अपवर्तनांक वाला आंख का अंग कौन सा है? यानी मानव आंख का वह कौन सा अंग है जिसमें सबसे अधिक अपवर्तनांक होगा? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा लेंस। याद रखिएगा option number C lens correct answer है। अगला क्वेश्चन है, एंजाइम क्या होते हैं? तो देखिएगा साथियों, एंजाइम क्या होते हैं? तो एंजाइम एक प्रकार के प्रोटीन होते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B protein. Next question है, निम्न में से कौन सा दर्द निवारक करता है? यानी देखिए ये चारों ऑप्शन में जो दिए हुए हैं, प्रतिजैविक जिसको हम एंटीबायोटिक बोलते हैं, एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक और देखिए डिस डिसइनफेक्टेड, ये सभी दवा का प्रकार है, मेडिसिन है। तो कौन से मेडिसिन का प्रयोग दर्द के निवारण के लिए करते हैं? तो एनाल्जेसिक का। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखना एनाल्जेसिक मेडिसिन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, शरीर के साथ संपर्क में स्पिरिट ठंडी अनुभूति देती है, क्यों? स्पिरिट यानी मान के चलिए आप परफ्यूम, जो कि एक प्रकार का द्रव्य होता है, परफ्यूम यानी सेंट, परफ्यूम जो हम लगाते हैं, ठीक है, जब वो हमारे बॉडी में जाता है तो हमें ठंड लगता है, लगता है ना, जब हम स्प्रे अपने बॉडी में लगाते हैं परफ्यूम वाला तो हम ठंड महसूस होती है। ये किस कारण होता है? ठीक है, क्योंकि ये जो स्प्रिट है वो क्या है? तो साथियों ये एक अत्यंत बाष्पशील होता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिएगा अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो देखिए, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार उपलब्ध भोजन की दिशा को बताते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आप देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि मधुमक्खियां जो होती हैं, मान लेते हैं एक मधुमक्खी किसी जगह से अपना भोजन प्राप्त करके आया, तो वो दूसरे मधुमक्खियों को किस प्रकार से बताएगा कि वहां पर भोजन है? बताइए। बिल्कुल गंध से। Option number A right answer हो जाएगा साथियों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, गंध से। चलिए अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण का पहला संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखना स्टॉकहोम में। कब? तो 1872 में। ठीक है, याद रखना पर्यावरण का पहला संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन ये स्टॉकहोम में आयोजित हुआ था 1872 में। एक चीज आपको और याद रखना है, यहाँ देखिए प्रथम बार पृथ्वी सम्मेलन अगर आपसे पूछे कि प्रथम बार पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था, तो याद रखना उन्नीस सौ बिरानबे में, 1992 में। कहाँ हुआ था? तो ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में। ठीक है, याद रखना रियो डी जेनेरियो में।
चलिएगा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस ताप पैमाने पर तापमान कभी ऋणात्मक नहीं होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा इनमें से किस ताप पैमाने पर तापमान कभी ऋणात्मक नहीं होता है। जब भी ये क्वेश्चन पूछे आपको केल्विन आंसर करना है। आप पूछोगे सर कैसे, तो भाई देखिए जीरो डिग्री केल्विन जो होता है ना बराबर होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। तो भाई केल्विन पैमाना कभी माइनस में नहीं होता है, लास्ट इसका होता है जीरो डिग्री केल्विन, और जीरो डिग्री केल्विन बराबर होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर है? चलिए इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, हरा वर्ण का संपूरक वर्ण क्या होता है? तो देखिए हरा रंग, हरा रंग या हरा वर्ण का जो पूरक होता है उसको हम मेजेंटा के नाम से जानते हैं। ठीक है, मेजेंटा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मेसनर प्रभाव या मेसनर इफेक्ट ये किससे संबंधित है? तो देखिए मेसनर प्रभाव का संबंध है साथियों अतिचालकों से। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, तंबाकू का, देखिए तंबाकू का धुआं स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है क्योंकि उसमें क्या होता है? सिंपल सी बात है, निकोटीन होता है। Option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, गलसुआ जिसको मम्पस बोलते हैं हम, तो गलसुआ एक वायरल रोग है जो सूजन पैदा करता है कहाँ? तो साथियों याद रखिएगा, ठीक है, देखिए पेरोटिड में, पेरोटिड यानी कर्ण पूर्व ग्रंथि में, याद रखना गलसुआ जो एक वायरस के कारण होने वाली बीमारी है, ये सूजन पैदा करता है हमारे शरीर के किस अंग में? तो कर्ण पूर्व ग्रंथि में, जिसको हम बोलते हैं पेरोटिड। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, किलोवाट घंटा ये किसका मात्रक है? सिंपल सा क्वेश्चन है, किलोवाट घंटा कई सारे यूनिट का मात्रक होता है, कई एक, बहुत सारों का मात्रक होता है, उसमें से एक होता है ऊर्जा, तो ऊर्जा का मात्रक होता है किलोवाट घंटा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है? ये क्वेश्चन फंसा देगा आपको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को देखते ही यकृत आंसर करोगे और गलत हो जाएगा। देखिए मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि अगर पूछे तो यकृत करेक्ट आंसर हो जाएगा, लेकिन अगर आपसे पूछे कि मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है तो अग्नाशय करेक्ट आंसर हो जाएगा, पेंक्रियाज, जो कि मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है और सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है, याद रखना। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा चार्ल्स डार्विन ने। Option number A correct answer है। अगला क्वेश्चन है, क्लोरीन की संयोजकता क्या होती है? तो साथियों याद रखना क्लोरीन तत्व जो होता है उसकी संयोजकता क्या होती है तो एक होता है भाई, याद रखना। ठीक है, जब भी ये क्वेश्चन पूछे कि क्लोरीन की संयोजकता क्या होती है तो आपको याद रखना है एक होता है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की उपस्थिति कितनी है? तो देखिए वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है इसकी उपस्थिति कितनी है तो zero point zero three percent. Option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो देखिए संगमरमर यानी चूना पत्थर, इसका रासायनिक सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री, जिसको हम रासायनिक नाम के तौर पर जानते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के रूप में।
अगला क्वेश्चन है, पायराइट अयस्क को जलाने से क्या मिलता है? तो देखिए जब हम पायराइट अयस्क को जलाते हैं तो क्या मिलता है हमें? तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस, याद रखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड गैस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, होम्योपैथी के आविष्कारक कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए होम्योपैथी के आविष्कारक कौन थे? तो याद रखना हैनीमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? तो याद रखना है साथियों, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है धूलकण। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रूमेटिक हृदय रोग का इलाज किसकी मदद से किया जाता है? तो रूमेटिक ये एक प्रकार का साथियों हृदय रोग है और इसका इलाज के लिए किस प्रकार की मेडिसिन का प्रयोग करते हैं? तो याद रखना aspirin. Option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोई पिंड उष्मा का सबसे अधिक अवशोषण करता है जब वह किस प्रकार हो? यानी देखिए उष्मा जो है सबसे अधिक अवशोषित करता है किस रंग को? तो सिंपल सी बात है, काला तो होगा ही, ठीक है, काला आपको पता है, और एक होता है खुरदरा। तो option number A correct answer होगा, काला और खुरदरा को। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तथा तार तथा धातु से बनी होती है जिसका आ, क्या होता है? देखिए घरेलू विद्युत उपकरणों में जो हम सुरक्षा फ्यूज में तार का प्रयोग करते हैं वो किस प्रकार के धातु से बना होता है? तो याद रखना जिसका गलनांक कम हो। Option number B right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, कोशिका में निम्न में से कौन सी पाचन थैली कहलाती है? तो देखिए कोशिका की पाचन थैली साथियों लाइसोसोम को कहा जाता है। याद रखना पाचन थैली, आत्महत्या की थैली, ये लाइसोसोम को ही कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा rennin. Option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वायु में हाइड्रोजन जब जलने लगता है तब क्या पैदा करता है? तो वायु में देखिए वायु में जब हाइड्रोजन जलता है ना, हाइड्रोजन, तो साथियों क्या उत्पन्न होता है? तो H2O यानी जल उत्पन्न होता है। तो option number B right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना प्लीहा को, ठीक है, प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी अक्रिय गैस है जो यौगिक बना सकती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना जीनॉन। साथियों जीनॉन जिसका आविष्कार रेमजे ने किया था, विलियम रेमजे ने। तो याद रखिएगा कौन सी अक्रिय गैस है जो जीनॉन बना सकती है, माफ करना यौगिक बना सकता है, तो जीनॉन। अगला क्वेश्चन है, डी डीटीपी का पूरा रूप क्या है, यानी डीटीपी का पूर्ण रूप फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखिए डीटीपी का जो पूर्ण रूप होता है यानी फुल फॉर्म होता है वो होता है साथियों डेस्क, देखिए डेस्कटॉप पब्लिशिंग, याद रखिएगा डेस्कटॉप पब्लिशिंग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन ऑफ the day आपके लिए है ये क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि किस तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है।
नाइट्रोजन, कैल्शियम, फास्फोरस या आयोडीन। इन चारों में से कोई एक आंसर है, आप लोग सभी साथी कमेंट कर दीजिए, आपको पता होगा कि किसकी कमी से घेंघा रोग होता है। और साथियों साथ ही में कमेंट करके ये भी बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, और अगर अच्छा लगा है तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए साथी अगर कोई भी आए थे आज तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, और साथियों वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। साथियों इस बार एक वर्दी आपको अपने नाम करना है, मैं हंड्रेड परसेंट तैयारी कराऊंगा, बस आपको पढ़ना है। चलिए तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।